पहली बार ऐसा हुआ है जब Delhi Crime Branch की कमान किसी महिला अधिकारी को सौंपी गई है। जी हाँ 2009 बैच की महिला IPS मोनिका भारद्वाज को क्राइम ब्रांच का डीसीपी बनाने से पुलिस फोर्स में महिला पुलिसकर्मियों और अधिकारियों का मनोबल बढ़ेगा। मोनिका पुलिस में कई अहम पदों समेत पहले जिले की कमान संभाल चुकी हैं। इससे पहले भी दिल्ली में मोनिका भारद्वाज ने तीस हजारी वकीलों के साथ हुए विवाद के वक्त संयम दिखाया था, जिसकी बाद में काफ़ी प्रशंसा हुई थी। आज हम आपको मोनिका भारद्वाज की कहानी बताते हैं। मोनिका हरियाणा से ताल्लुक़ रखती हैं। अब तो समाज में काफ़ी बदलाव आ चुका है, लेकिन हरियाणा उस क्षेत्र से आता है जहां पर लड़कियों को पैदा होते ही गला घोट कर मार दिया जाता था। हरियाणा के ही सांपला गांव की रहने वाली मोनिका ने अपने दादा की इच्छा को अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लिया। बचपन में दादा अपनी पोती को सच्चाई और ईमानदारी की सीख देते थे और कहते थे कि देश और समाज की सेवा करना ही सच्चा धर्म होता है। दादा की इन्हीं बातों को मोनिका ने हमेशा अपने दिल में रखा और एक जुनून बना लिया देश सेवा करने का। लड़की होने की वजह से उन पर शादी कर जल्दी घर बसाने का प्रेशर भी था। वो हाउसवाइफ बनकर बच्चों को पालने पोसने में अपनी ज़िंदगी बर्बाद नहीं करना चाहती थी। वो चाहती थी कुछ बड़ा करना, जिससे नाम रोशन हो उनका, परिवार का और पूरे गांव का। और ये हुआ भी, और वो हरियाणा के छोटे से गांव सांपला की पहली महिला आईपीएस अफसर बनी और परिवार का नाम रोशन किया। आईपीएस बनने का उनका सफ़र बड़ा ही संघर्ष भरा रहा। उन्होंने बस में धक्के खाए, लेकिन कभी भी अपने जज्बे को कम नहीं होने दिया। मोनिका ने पढ़ाई गांव में रहकर ही पूरी की। दसवीं तक सांपला और बारहवीं की पढ़ाई रोहतक से करने के बाद बीएससी के लिए दिल्ली के किरोड़ीमल कॉलेज में दाखिला लिया। लेकिन गांव से यहाँ तक की दूरी कोई कम नहीं थी। रोज़ आना जाना होता था, लेकिन बस इतनी आसानी से नहीं मिलती थी, चाहे डीटीसी हो या हरियाणा रोडवेज की बस। लंबा इंतज़ार रोज़ाना की बात होती थी। कई बार तो गांव में स्टैंड नहीं होने के कारण बस हाथ देने पर भी नहीं रुकती थी और किसी तरह बस मिल भी जाती थी तो उसके बाद दिल्ली का जाम। इन सब परेशानियों के चलते एक घंटे का सफ़र कई बार तो ढाई घंटे में और कई बार तो उससे भी ज़्यादा में पूरा होता था। मोनिका अपने दादा दादी के काफ़ी करीब है। जब उन्हें आने में लेट हो जाता तो उनकी दादी बस स्टॉप पर उनका इंतज़ार करती। पढ़ने की लगन ऐसी थी कि हमेशा समय पर पहुंची और प्राइवेट नौकरी कर पैसा भी कमाया, लेकिन जाना तो सिविल सर्विस में ही था। अपने इसी लक्ष्य के चलते मेहनत की और साल 2009 में सफलता रंग लाई और मोनिका आईपीएस ऑफिसर बन गई। अब उन्हें क्राइम ब्रांच की जिम्मेदारी सौंपी गई है। उनके लिए क्राइम ब्रांच की जिम्मेदारी एक बड़ी चुनौती होगी। इसकी वजह यह है कि यहाँ न सिर्फ उन्हें जांच पर फोकस करना होगा, बल्कि उनका प्राइमरी टास्क स्पेशल सेल की तरह कुख्यात अपराधियों से निपटने का होगा।
आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।